दोस्तों, भारतीय सेना में जाति आधारित रेजिमेंट का मामला एक बार फिर से खबरों में है। अब सेना में अहीर रेजिमेंट बनाने की मांग की जा रही है। अहीर रेजिमेंट के बाद से फिर से जाति आधारित रेजिमेंट पर बात होने लगी है। इस बीच लोगों के मन में जाति के हिसाब से बनी इन रेजिमेंट को लेकर सवाल है, आखिर सेना में जाति के हिसाब से रेजिमेंट क्यों बनाई गई है और अभी इन रेजिमेंट में भर्ती का क्या प्रोसेस है। इसके अलावा सब ये भी जानना चाहते हैं कि आखिर indianarmy में इन्हें किस तरह से बांटा गया है और रेजिमेंट का हिस्सा होने के लिए क्या-क्या नियम है। अगर आप भी इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि रेजिमेंट एक्चुअल में होती क्या है। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि भारतीय थल सेना में ही रेजिमेंट की व्यवस्था है, जबकि वायुसेना और नौसेना में ऐसा नहीं है। ये एक तरह का सैन्य दल होता है और ये थल सेना का एक हिस्सा होता है। कई रेजिमेंट मिलकर पूरी थल सेना बनाती है और आम भाषा में कहा जाए तो ये एक थल सेना का एक ग्रुप है। किस आधार पर रेजिमेंट बांटी गई है? जब थल सेना में रेजिमेंट बनाई गई थी तब भारत पर अंग्रेजों का शासन था। कहा जाता है उस वक्त अंग्रेजों ने अपनी जरूरतों आदि के हिसाब पर अलग-अलग ग्रुपों में सेना की भर्तियां की। ये भर्तियां जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर या फिर कम्युनिटी के आधार पर की गई है और ये रेजिमेंट भी इन आधार पर ही बनी। थल सेना में ये रेजिमेंट मुख्यतः इन्फेंट्री में देखने को मिलती है, माने पैदल सेना, जो सबसे आगे लड़ाई लड़ते हैं। मगर अब E M E, ordnance, S S C signal आदि है जो उसमें जातिगत रेजिमेंट की व्यवस्था नहीं है। जैसे जाति के आधार पर जो रेजिमेंट बनी उनमें राजपूत, जाट, डोगरा, राजपूताना, महार आदि शामिल है। क्षेत्र के आधार पर बनने वाली रेजिमेंट बिहार, कुमाऊं, लद्दाख, मद्रास, आसाम आदि शामिल है। इसके अलावा कम्युनिटी के आधार पर गोरखा या मराठा जैसी रेजिमेंट बनाई गई। अब मेन मुद्दा ये है कि जाति के आधार पर ही रेजिमेंट क्यों बनाई गई। दोस्तों, सेना में जाति आधारित रेजिमेंट होने की वजह से अंग्रेजों का शासन और उस शासन के विरोध होने वाला विद्रोह, आज भारत के पास जो सेना है उसे अंग्रेजों ने बनाया था और जब अंग्रेज भारत आए थे तो उन्होंने अपने लिए पूरी फौज वो इंग्लैंड से नहीं लेकर आए थे। वो कुछ अफसरों और जवानों के साथ यहाँ आए। फिर उन्होंने भारत में अपने अनुभव के आधार पर सेना का निर्माण किया, जो पहले व्यापार के लिए आए थे, मगर बाद में उन्होंने यहाँ सेना बनाने का फैसला किया। फिर ये यहाँ के लोग ही सेना में रिक्रूट करते थे। अब हम बात करते हैं कि जाति के आधार पर रेजिमेंट की। दरअसल साल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जाति आधारित रेजिमेंट पर जोर दिया गया। इसके बाद से अंग्रेजों ने उन जातियों का क्षेत्र का जातियों या फिर क्षेत्र का चयन किया जिनके यहाँ लोग ऐतिहासिक रूप से लड़ाई में हिस्सा लेते आ रही हैं। इसमें कैटेगरी मार्शल और नॉन मार्शल के आधार पर तय की गई। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बंगाल आदि क्षेत्र के लोगों ने अंग्रेजों का विरोध किया, जबकि कुछ क्षेत्रों ने अंग्रेजों का साथ दिया। इसके बाद उन क्षेत्रों के लोगों को सेना में ज्यादा भर्ती करने का फैसला किया गया। इसमें डोगरा, गोरखा, राजपूत लोग ज्यादा शामिल थे। उस वक्त जोनाथन पील कमीशन बनाया गया, जिसे लॉयल सैनिकों को चुनने का फैसला किया गया। इसमें मार्शल और नॉन मार्शल जातियों को चिन्हित किया गया और मार्शल यानी लड़ने में काबिल जाति, कबीला या फिर क्षेत्र में राजपूत, सिख, गोरखा, डोगरा, पठान, बलोच आदि को इनको शामिल किया गया। इसके बाद जाति के आधार पर आर्मी में रिक्रूटमेंट शुरू हुआ। जैसे इन समाजों से आने वाले सैनिकों की ऊंचाई, रौबदार व्यक्तित्व और मार्च करने का तरीका, ऐसे में जाति के आधार पर रेजिमेंट की भर्ती होने लगी और अंग्रेजों ने भी ध्यान रखा कि कौन उनके लिए आगे लड़ पाएगा। भारत में ही नहीं, अब पाकिस्तान में भी ऐसी ही रेजिमेंट की व्यवस्था है। ऐसे में ब्रिटिश टाइम के वक्त बनाई गई ये व्यवस्था आज के आज़ादी के बाद भी बरकरार रही। हालांकि आज़ादी के बाद अभी तक जाति के आधार पर कोई नई रेजिमेंट नहीं बनाई गई है, मगर रिक्रूटमेंट प्रोसेस को लेकर कई बार बदलाव हुआ है और इस पर बदलाव के लिए कई कमेटियां भी बनाई गई है। अब जाति के आधार पर बनी रेजिमेंट में जाति के आधार पर रिक्रूटमेंट होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक विशेष जाति के लोग ही एक जाति में जा सकते हैं, यानी कि रेजिमेंट में। ये मिक्स्ड रेजिमेंट्स होती हैं, इसका मतलब है कि इनमें कोई भी भर्ती हो सकता है। ऐसा भी नहीं है कि एक जाति के लोग ही भर्ती किए जाएं। राजपूताना राइफल्स में राजपूत और जाट भर्ती हो सकते हैं। rajput regiment में राजपूत, गुर्जर और मुस्लिम भर्ती हो सकते हैं। वहीं कई फोर्स में कोई भी जाति व्यवस्था है ही नहीं। मैं आपको बता दूं कि कई पहले, कई साल पहले रेजिमेंट जो होती थी, लेकिन बाद में उन्हें बंद किया गया। जैसे पहले ब्राह्मण रेजिमेंट भी बनाई गई थी, इसे 1903 में पहले विश्व युद्ध में हिस्सा भी इन्होंने लिया था। दूसरे विश्व युद्ध में चमार रेजिमेंट भी बनाई गई थी और 1946 में इसे खत्म कर दिया गया। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ रेजिमेंट व्यवस्था को अब आप पूरी तरह से समझ गए होंगे और ये सारा मुद्दा क्या है ये भी आप समझ गए होंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।